तो हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है आप सबके? जैसे कि आप सबको पता होगा कि TikTok ki rating 1.2 हो गई थी पिछले कुछ दिनों में, क्योंकि आप सब लोगों ने जाके उसकी रेटिंग को वन स्टार दिया था, अपना गुस्सा निकाला था, कैरी मिनाटी का साथ दिया था और उसकी जो रेटिंग है 1.2 हो गई थी। लेकिन आज आप जाके चेक करिए, जब मैं जाके चेक कर रहा हूँ तो वापस से TikTok की जो रेटिंग है वो 4.4 हो गई है। ऐसा क्यों हुआ? गूगल ने 10 मिलियन रेटिंग्स को जो पिछले 10 दिन में की गई थी उनको डिलीट कर दिया है और TikTok ki rating वापस से 4.4 हो गई है। और कुछ लोगों को लग रहा होगा कि ये TikTok ने किया है, बट TikTok ये नहीं कर सकता। प्ले स्टोर पे अपनी रेटिंग को कोई भी डिलीट नहीं कर सकता। ये काम सिर्फ गूगल ही कर सकता है और गूगल ने ये किया है। मैं आपको बताता हूँ कि ऐसा क्यों हुआ है, क्योंकि इसमें बहुत सारे लोग ऐसे भी थे जिन्होंने कभी TikTok डाउनलोड नहीं किया, बस बिना डाउनलोड किए ही जाके वहाँ पे वन स्टार रेटिंग दी थी और नेगेटिव कमेंट्स करे थे। देखो, TikTok केवल इंडिया में ही यूज़ नहीं होता, पूरे वर्ल्ड में यूज़ होता है। और जब TikTok की इमेज ख़राब हो रही थी प्ले स्टोर पे, यानी कि उसकी रेटिंग 1.1 हो गई थी, तो उसकी इमेज इंडिया में नहीं पूरे वर्ल्ड में ख़राब हो रही थी। इंडिया में तो उसकी इमेज जो अब ख़राब हो चुकी है उससे तो उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो तो हो ही चुकी है, लेकिन पूरे वर्ल्ड में उसकी इमेज उससे ख़राब हो रही थी। क्योंकि जो गूगल का रिव्यू सिस्टम है उसका एक मतलब है, रिव्यू सिस्टम इसीलिए है कि लोग जिस ऐप को यूज़ करते हैं एक्सपीरियंस अपना शेयर करते हैं रिव्यू करके, ताकि दूसरे लोगों को जिन्होंने ऐप डाउनलोड नहीं करा है उनको पता चल पाए कि ये एप्लीकेशन कैसा है, अच्छा है बुरा है, लोगों की सोच क्या है उसके बारे में, लोगों का एक्सपीरियंस क्या रहा है, तो उसको पढ़ के लोग फिर से उसको डाउनलोड करते हैं। बट TikTok के केस में बात कुछ और है। गूगल को भी पता चल गया था और TikTok को भी मालूम है कि ये जो रेटिंग 10 दिन में जाके 10 मिलियन लोगों ने नेगेटिव रेटिंग दी है, वन स्टार रेटिंग दी है, वो कोई उन्होंने अपना यूज़र एक्सपीरियंस शेयर नहीं करा है, क्योंकि यूज़र एक्सपीरियंस पिछले तीन साल से लोगों ने शेयर किया था, उसमें 4.4 रेटिंग पे वो TikTok था। बट ये पिछले 10 दिन में जो कंट्रोवर्सी हुई है उसमें चाहे हम लोगों ने चाइना के ख़िलाफ़ गुस्सा निकाला हो, चाहे आप लोगों ने कैरी मिनाटी का साथ दिया हो, चाहे कुछ लोगों को सच में TikTok पसंद ना हो और उन्होंने अब जाके नेगेटिव रेटिंग दी हो, बट ये तीन चार कारण की वजह से 10 मिलियन रेटिंग 10 दिन में वहाँ पे दी गई थी और वो भी नेगेटिव, यानी कि वन स्टार रेटिंग दी गई थी। तो गूगल ने इस चीज़ को समझा है कि ये यूज़र एक्सपीरियंस नहीं है, ये सिर्फ अपना गुस्सा निकाला है लोगों ने, अपनी हेट निकाली है TikTok के ख़िलाफ़, चाइना के ख़िलाफ़, और कैरी मिनाटी के साथ देने के चक्कर में लोगों ने जाके TikTok की रेटिंग्स को डाउन किया है। और इस वजह से TikTok की इमेज पूरे वर्ल्ड में ख़राब हो, ना ऐसा TikTok ने चाहा और ना ऐसा गूगल ने चाहा। इसीलिए गूगल ने पिछले 10 दिन की रेटिंग को डिलीट किया, जो कि ऐसे ही दी गई थी किसी और कारण से, ना कि अपना यूज़र एक्सपीरियंस शेयर करने के लिए रिव्यू में दिया गया था। क्योंकि गूगल को भी सब पता है कि ये 10 दिन में 10 मिलियन रिव्यूज़ कैसे आए हैं, ये इन्फ्लुएंस होके आए हैं या फिर किसी ने अपना गुस्सा निकाला है। तो किसी की इमेज ख़राब करने के लिए गूगल उस चीज़ को अपने प्लेटफॉर्म पे नहीं रख सकता था, इसीलिए उसने TikTok की बात मानी और अपनी जो रेटिंग्स हैं पिछले 10 दिन की वो डिलीट कर दी और TikTok की वापस से रेटिंग 4.4 हो गई है। मेरे हिसाब से गूगल ने जो किया वो पूरी तरह से ठीक तो नहीं है, क्योंकि जो भी है जैसे भी है कि तो जेन्युइन लोगों ने रेटिंग्स थी उसकी और गूगल को उसे डिलीट नहीं करना चाहिए था। बट फिर भी गूगल अपनी जगह पे कुछ सोच समझ के ही ये सब किया होगा। लेकिन बात यह है कि आप सब लोगों ने जो जाके वहाँ पे रेटिंग दी थी और कमेंट्स किए थे वो सब डिलीट हो गए हैं और आपकी मेहनत ख़राब हो गई है। तो इस बात का बुरा मुझे भी लग रहा है, लेकिन मैंने पहले ही आप लोगों को बताया था कि इस तरह से जाके रेटिंग्स डाउन करने से कुछ होने वाला नहीं है। तो आप लोग मुझे कमेंट में बताइए कि क्या गूगल ने ठीक किया और अब आप लोग क्या दोबारा से जाके रेटिंग्स डाउन करेंगे। आप लोग क्या सोचते हैं नीचे कमेंट में ज़रूर बताना। और अगर इस टॉपिक पे कोई और इंटरेस्टिंग न्यूज़ आती है तो मैं आपको ज़रूर बताऊँगा।